Hello friends, welcome back to my channel. मैं रूपम। तो चलिए आज है संडे या संडे अपडेट देने वाली हूँ आपको। विंटर फ्लावर टूर कराऊंगी कि देखिए विंटर फ्लावर मेरे कितने अच्छे अच्छे ब्लूम पर हैं। तो आज मैं सबसे पहले स्टार्टिंग कर रही हूँ कलांचू प्लांट पे। तो देखिए यहाँ से मेरा कलांचू प्लांट की ब्लूमिंग आपको दिखा रही हूँ बहुत ही अच्छे से। और इधर पीछे देखिए उसके सब मेरे इंडोर के प्लांट पड़े हुए हैं। फिलोडेंड्रोन है, सब तरह का एग्लो निमाइश है। और इधर देखिए जरबेरा, जरबेरा में बहुत ही एक बात आप लोगों से शेयर कर रही हूँ। इसमें देखिए मेरे दो प्लांट हैं और दोनों अलग-अलग कलर के हैं। देखिए ये वाला वाइट कलर है और ये देखिए पिंक कलर में निकला है, फूल खिला है। और देखिए अंदर दिख रहा होगा आपको, देखिए फ्रेंड दो प्लांट आपको दिख रहा है ना, तो दोनों अलग-अलग प्लांट हैं और एक ही पॉट में मेरे दूसरे फ्लावर जब ये खिला ना तो बहुत सुंदर सा कलर निखर के आया है। और एक देखिए जरबेरा की भी ब्लूमिंग इधर येलो में हो रही है। और फिर देखिए एक यहाँ कलियाँ बनी हुई, ये रेड कलर का है, ये कलियाँ बनी हुई है, एक इधर बनी हुई है। और देखिए यहाँ से आपको दिखेगा ये रेड कलर का है। तो बाकी इधर सारे प्लांट की ब्लूमिंग बहुत सुंदर से चल रही है। और क्लांचू में देखिए ब्लूमिंग हो गई है, फ्लावरिंग देखिए कितनी प्यारी प्यारी। और ये फ्लावर बहुत लंबे समय तक टिके रहते हैं। और देखिए ऐसे ही खिलने पर कितने घने हो जाते हैं। कलर पिंक है, कितना सारा कलर है। देखिए पीच कलर का है, ये थोड़ा सा लाइट पिंक बोलते हैं ना, इधर ऑरेंज कलर है, ये भी पेटल खुलना शुरू हो गया है। और पूरे भर भर के देखिए कलियां बनी हुई है। और इधर मेरा सारा देखिए कितना सारा मैं कटिंग से लगाई थी कलांचू का प्लांट, सारा मेरा येलो कलर का एक लाइन से आपको दिख रहा है, यहाँ से वहाँ तक पूरा दिख रहा है। और ये वाला कलर बहुत सुंदर से सामने से दिख रहा है, देखिए बहुत मतलब पीच कलर बोलेंगे, गाजरी कलर जो बोलते हैं ना वो कलर है। और कितना प्यारा लग रहा है कलर देखिए देखने में, सुंदर सा खिलते हुए फूल भी। और इधर देखिए मैंने ऐसे यहाँ का सेटअप किया है, आपको दिखा रही हूँ। और चलिए मैं दिखाती हूँ आपको बहुत सुंदर सा। इधर देखिए ये ऑरेंज कलर का है और येलो देखिए कितने खिल करके पूरे पूरे ब्लूम पर हैं, बहुत सुंदर सा। यहाँ भी सारा येलो कलर है। एक मैं घना वाला येलो लेके आई थी, जैसे कि ये पूरा पेटल होता है ना, ये देखिए ये देसी रेड है, ये भी देखिए ब्लूम पर है कलांचू का प्लांट। आ, ये फूल देखिए लंबे समय तक टिके रहते हैं, कुछ भी नहीं होता है, मतलब आ, ती, आ, तीन महीने तक तो आराम से ये टिके रहते हैं फ्लावर। फिर धीरे धीरे स्पेंड होते हैं तो फिर आप उसको कट कर सकते हैं देखिए। और ये येलो कलर मेरे पास नहीं था और एक कलर मेरे पास और नहीं है, वाइट कलर। बस नर्सरी जाऊंगी तो इस बार मैं वाइट ढूंढ के लाऊंगी। और इधर देखिए बिगोनिया का प्लांट, दोनों कलर बहुत सुंदर से फ्लावरिंग हो रही है। और कटिंग भी मैंने आप लोगों से शेयर किया था, तो कटिंग भी मेरी चल पड़ी है बहुत ही अच्छे से। और इधर मेरा देसी वाला जो ये रेड है, ये भी रेड है, इसके पत्तियां देखिए वेरीगेटेड है थोड़ा सा। और देखिए ये भी रेड है, बहुत सुंदर सा खिलेगा। और इधर बहुत सुंदर सा मैंने देखिए स्पाइडर प्लांट, आ, ये बैग खाली था तो इसी में मैंने स्पाइडर प्लांट लगा दिए हैं। और इधर देखिए सारा मेरा मैक्सिकन पिटूनिया कॉफ़ी कप में मैं लगाई थी, तो सब देखिए कितने अच्छे से ये ग्रो हो गया है। और बस मैं रिपोर्टिंग नहीं कर रही हूँ, करूँगी इसको रिपोर्टिंग, लेकिन मैंने ऐसे इसको डेकोरेशन कर दिया है अच्छे से। देखिए आपको दिख रहा है, दूर से दिखाती हूँ सुंदर सा लुक।
और इधर देखिए सारे मेरे हिबिस्कस के प्लांट कटिंग से लगे हुए सारे अच्छे से तैयार हो गए हैं। और ये स्पाइडर प्लांट है और इधर देखिए मेरा फर्न है ये। बहुत सुंदर सी ये देखिए हैंगिंग में लगा हुआ है अच्छे से और ये कितने अच्छे से ये चल रहे हैं। आप इसकी कटाई छटाई भी कर सकते हैं थोड़ा सा गुलाई करने के लिए। और यहाँ देखिए एलाइजम एलाइजम की ब्लूमिंग देखिए कितनी प्यारी हो रही है। और इसका मैं सीड्स कलेक्ट करके रखूँगी अच्छे से। और कलर कितना प्यारा है, बेबी फ्लावर है, छोटा सा पूरे बंच में खिला हुआ है। देखिए आपको पूरे पॉट ये भरा पड़ा है, देखिए आपको दिखा रही हूँ। और इस तरीके से मैंने टायर में इसे हैंग कर दिया है, दूर से बहुत सुंदर लुक देता है। तो चलिए मैं और दिखाती हूँ आपको। दिखाती हूँ वॉल हैंगिंग में फ्लावरिंग बहुत जम के हो रही है। इधर देखिए बरवीना की फ्लावरिंग है और बरवीना का कलर देखिए कितना प्यारा प्यारा खिला हुआ है। यहाँ पे एलाइजम देखिए बहुत सुंदर सा खिला हुआ है। और एक बरबीना का कलर देखिए ये वाला भी खिला हुआ है सुंदर सा, देखिए। उधर मैंने लगता है पानी देना भूल गई हूँ, वो देखिए कितने मतलब थोड़े से सूख प्लांट नीचे लटक गए हैं, पानी दे दूँगी अभी मैं। और बहुत सारे फ्लावर स्पेंड हो गए ना, तो इस तरीके से आप देखिए मैं दिखाती हूँ, हटा देंगे ना, देखिए थोड़ा ऊंचा हो गया है, हटा देंगे ना तो फिर वहाँ से नए नए फ्लावर बनने लगते, नहीं तो इस तरीके से छोड़ देंगे, यहाँ से सीड्स बनना शुरू हो जाएगा। तो फ़िलहाल मैं अभी हटा देती हूँ, अभी फ्लावर इसमें अभी और भी आने वाले हैं। और इधर एलाइजम है, कुछ उधर स्पाइडर प्लांट है, क्योंकि इसमें मैंने बरमीना लगाया था तो देखिए वो ख़राब हो गया। और देखिए कलांचू का प्लांट यहाँ भी है येलो कलर का, और ये है विनका जो कि मैं कटिंग से लगाई थी और फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है। कितने अच्छे हेल्दी प्लांट हैं देखिए। और ये भी येलो है बहुत सुंदर सा। और यहाँ देखिए ये मिनिएचर वाला छोटा वाला जो यूफोर्बिया मिली प्लांट होता है ना, तो देखिए अभी इसमें फ्लावरिंग हो रही है, नए नए स्प्राउटिंग हो रही है, बहुत ही अच्छे से प्लांट के नए नए लीफ निकल रहे हैं। और ये है सनरोज़ का प्लांट, कितना अच्छा देखिए इसकी बेल देखिए कैसे लटक रही है, आपको मैं दिखा रही हूँ, देखिए कितने लंबे बेल इसके लटक रहे हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से। चलिए और भी दिखाती हूँ, अपने गार्डन का टूर कराती हूँ आपको। तो फ्रेंड देखिए मैं आ गई हूँ अपने आगे वाले छत पर और यहाँ से मेरा पिटूनिया की ब्लूमिंग देखिए, सारे भर भर के फ्लावर इतने मतलब कितने जम के फ्लावर ये करते हैं ना कि इसका बात ही मतलब जितनी तारीफ़ करो उतनी कम है इसकी। और आप अगर इसको लगा लेते हैं ना तो ये अभी तो आ, मार्च तक तो फ्लावर बहुत ही अच्छे से करेंगे। देखिए मैं दिखाती हूँ आपको, और बहुत सुंदर लुक देता है। और फ्रंट में है तो जैसे कोई आते हैं ना तो फ्रंट वाला लुक सभी को पसंद आता है। तो फ्रेंड देखिए यहाँ का नज़ारा बहुत अब फ्लूम फूल देखिए कितना पूरा फ्लूम पूरा फूल ब्लूमिंग पर है, बहुत सुंदर से वाइट वाला देखिए कितने घने पे, बस आप फूल सूख जाते हैं ना इसके तो फूल को पिंच कर दिया करें बहुत अच्छे से। और चलिए मैं दिखाती हूँ आपको डहालिया की फ्लावरिंग, कितने प्यारे प्यारे देखिए फ्लावर खिले हुए हैं, बहुत सुंदर सा। और बस मैं इसमें ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र ही डाली थी। और इधर दिखाती हूँ एक कलर और भी आप लोगों को, देखिए सुंदर सा कलर खिला हुआ है, देखिए कितना प्यारा सा कलर खिला हुआ है।
और चलिए मैं इधर दिखा रही हूँ। देखिए ये वाला, ये मेरा पिछले साल का ही प्लांट है। और देखिए इसे मैंने कटिंग लगाई थी तो कटिंग ख़राब हो गई थी, लेकिन देखिए सारे प्लांट बहुत अच्छे से चल रहे हैं। और गोडेशिया की भी फ्लावरिंग बहुत ही अच्छी चल रही है। और इधर सारे फ्लावर में कलियाँ आ गई है बहुत ही अच्छे से। और देखिए ये अस्टर का प्लांट, मुझे लगता है वाइट कलर का फ्लावर है। और इधर है डेंथस। तो सभी प्लांट का केयर करना मतलब विंटर अभी फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है, फरवरी का मंथ स्टार्ट हो गया है, तो फ्लावर भी जितने सारे जो रुके हुए थे सारे मतलब नहीं खिले हुए थे वो खिल रहे हैं। इधर देखिए स्टॉक का कलर, सब में देखिए ऐसे सीड स्पॉट बन रहे हैं। और पानी भी मैंने नहीं डाला है, देखिए मिट्टी कैसे सूखी हुई है, तो मुझे पानी भी इसमें डालना है। और देखिए अब थोड़ी सी धूप मतलब कि ज़्यादा हो रही है, दोपहर की धूप ज़्यादा प्लांट को कड़क मतलब ज़्यादा कड़क हो जाता है। और ये है डेजी फ्लावर, कितना प्यारा सा कलर खिला हुआ है, देखिए बहुत सुंदर सा। एक देखिए वाइट है और ये भी वाइट ही है, बहुत सुंदर से फ्लावर खिल रहे हैं। और बाकी सारे प्लांट की ब्लूमिंग बहुत ही अच्छे चल रही है, मैं दिखाती हूँ अपने। देखिए इधर से फ्लावर देखिए, और बीच में ये देखिए बरबीना का फ्लावर, आपको पता ही नहीं चलेगा कि पिटूनिया बरबीना सारे एक जैसे कलर मिल चुके हैं। और इधर देखिए वाइट गेंदा की ब्लूमिंग मैं आपको दिखा रही हूँ, कितने प्यारे प्यारे से कलर खिले हुए हैं। सारे फ्लावर बिग बिग साइज़ के हैं, सारे एक एक से बढ़कर एक कलर। और फ्लावर देखिए कितना प्यारा क्यूट सा लगता है, देखिए हाँ सब आपको मैं दिखा रही हूँ बहुत ही अच्छे से। और देखिए ये येलो इनका गेंदा एक अलग ही खूबसूरत होता है और बहुत बिग साइज़ के फ्लावर, एक एक फ्लावर इसके बहुत बिग साइज़ के होते हैं। और अभी देखिए ये पेटल आपको खुलना बाकी है, खुल खुला भी नहीं है। और इधर है देखिए ये चे, गेंदा, चेरी गेंदा बोलते हैं इसको, और इसको गोल्डन चेरी भी बोलते हैं। और ये भी डेजी फ्लावर है, तो बहुत सुंदर सा देखिए यहाँ ऐसे ही सीड स्पॉट इस तरह मैं छोड़ दी हूँ, क्योंकि सीड स्पॉट बनेंगे और मैं कलेक्ट करके रखूँगी। पिछले साल और भी बहुत सारे प्लांट मेरे होंगे। और इधर देखिए ये है पेपर फ्लावर, तो मैं इसके केयर के बारे में एक अलग सा वीडियो लेके आऊँगी। देखिए आपको आवाज़ सुनाई पड़ेगा, देखिए देखिए फ्रेंड बहुत सुंदर सा, देखिए कितना सुंदर सा कली इसमें, देखिए यहाँ कली है, देखिए ये कलर कुछ और है, ये कलर कुछ और है, बहुत सुंदर सा। यहाँ देखिए ये कलर कुछ और है। प्लांट मेरे बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं और बहुत ही अच्छे से ब्लूमिंग हो रही है। और इधर है ये वाला गेंदा, ऑरेंज गेंदा, अच्छे से ब्लूम हो रहा है। और बाकी जितने भी देखिए ये टिकोमा प्लांट की अलमंडा, अलमंडा प्लांट है, ये अलमंडा है, उधर टिकोमा है, सबको मैंने प्रून कर दिया था अच्छे से। अब प्रून करने के बाद कटाई छटाई भी हो गई थी। और ये है देखिए डबल चांदनी पेटल का प्लांट, जो कि मैं कटिंग से लगाई थी, छोटा सा कटिंग लेके लेकर के आई थी। और वो कटिंग अच्छे से देखिए अब कितने प्लांट बड़े हो गए हैं और सब में सीड्स मतलब कलियां बन रही है। और इधर देखिए ये है कार्नेशन, बहुत सुंदर सा ब्लूम चल रहा है और इधर गजानिया का बाहर देखिए, आप गजानिया पे वीडियो मेरे देखे होंगे। तो फ्रेंड आप बस देखिए इतना मेहनत प्लांट में करती हूँ फ्लावर इतने अच्छे लाने के लिए, तो बस आप लोग थोड़ा सा देख लिया करें वीडियो को, थोड़ा मेहनत लगता है बहुत ही अच्छे से आप लोगों के लिए ही इतना करते हैं कि नहीं, चलिए सब देख करके अच्छा लगेगा और हमें भी अच्छा लगता है जब आप लोग कमेंट में बताते हैं इतना सुंदर फ्लावर का तारीफ़ करते हैं। देखिए बहुत सुंदर सुंदर से कलर और इधर है जीनिया, मैंने एक लाइन से आपको मैं दूर से दिखाती हूँ। देखिए यहाँ से सारे प्लांट मेरे एक लाइन से लगे हुए हैं। जीनिया के कलर देखिए, वाइट है, पिंक है, येलो है और ये है जूही प्लांट, इसको जस्मीन भी बोलते हैं, जूही प्लांट है, बहुत सुंदर सा। इसकी ग्रोथ भी अच्छे से नए नए स्प्रॉटिंग हो रही है, देखिए नए नए लीफ निकल रहे हैं बहुत ही अच्छे से। और इधर देखिए ये है पेंजी और डॉग फ्लावर मेरा एक लाइन से इधर लगा हुआ है अच्छे से, मैं आपको दिखाती हूँ। बहुत सुंदर सा कलर पूरा खिल रहा है। जो फ्लावर ऐसे सूख जाते हैं ना, देखिए इस तरीके से सूख जाते हैं फ्लावर, तो आप इसे इस तरीके से पिंच कर दिया करें, देखिए इस तरीके से, क्योंकि ये फिर सीड्स स्पॉट बनने लगेंगे तो फिर फ्लावर मतलब सीड्स ज़्यादा बनने लगेंगे तो फिर फ्लावर कम हो जाएँगे। तो कोई भी प्लांट में सीड्स ज़्यादा बनने लगता है तो फ्लावरिंग की कमी हो जाती है। तो अभी अभी ये फ्लावर अप्रैल तक बहुत ही अच्छे से देंगे। अप्रैल क्या, अप्रैल से भी ज़्यादा समय तक ये मेरे पिछले साल तो जब बारिश आ गई ना तब ये प्लांट मेरे ख़राब हो गए, नहीं तो फिर फ्लावरिंग पूरे ब्लूम पर थे बहुत ही अच्छे से। कलर देखिए और कैलेंडुला के भी बाहर है देखिए। बस मैं क्या करती हूँ ना, जितने भी इस तरह के सूखे फूल हैं बस सबको मैं हटा देती हूँ। थोड़े फूल पिंच करने पर फूल थोड़े छोटे हो गए हैं, लेकिन फ्लावरिंग बहुत ही अच्छा करते हैं ये देखिए। और बहुत इस तरीके से फूल को हटा देना चाहिए। और टाइम टू टाइम पानी अभी प्लांट को बहुत ज़रूरी है। और थोड़े से कीड़े वगैरह लग जाते हैं तो इंसेक्टिसाइड का भी स्प्रे कर दिया करें, या फिर आपके पास फंगिसाइड है या फिर नीम ऑयल है उससे भी स्प्रे कर दें। और चलिए मैं दिखाती हूँ आपके अपने रोज़ प्लांट को। देखिए ये ऑरेंज कलर का बहुत सुंदर सा प्लांट खिला हुआ है और ये देखिए यहाँ पिंक कलर का और एक ये येलो देखिए। इधर देखिए फ्रेंड मेरे कॉस्मस के फ्लावर और जो स्पेंड हो रहे हैं इसमें सारे कलियाँ बन रही है। आप इसकी कलियाँ ये सूख जाती है ना थोड़े से मैच्योर होने पर, मतलब थोड़ा सा ये ब्लैक ब्लैक दिखेगा आपको, खुद से सूख जाएगा पूरा। तो बस इसको निकाल के आप ऐसे छीट देंगे ना तो पूरा फ्लावर फिर से ये प्लांट तैयार हो जाएँगे और फिर से खिलने लगेंगे। और ये देखिए ये है मेरा गार्लिक वाइन का बेल, जो कि मैंने अच्छे से ग्रो बैग में इसको बड़ी सी, क्योंकि बेल वाली प्लांट को हमेशा बड़े पॉट में लगाना चाहिए, तो मैंने इसे ग्रो बैग में लगाया क्योंकि ग्रो बैग में हमेशा मॉइस्चर बना रहता है। आप लोगों से इसकी रिपोर्टिंग मैं शेयर नहीं कर पाई। और ये है टिकोमा का प्लांट, ऑरेंज टिकोमा, तो बहुत सुंदर इसका बेल इतना मोटा मोटा, मतलब नीचे रूट्स इसकी इतनी मोटी मोटी हो गई थी। तो सब तो देखिए फ्रेंड इधर है सिंगोनियम और इस मोर पंखी को भी मैंने अच्छे से लंबे ग्रो बैग में इसे लगा दिया है ताकि इसकी रूट्स भी रूट्स बाउंड हो गई थी, तो मैंने रिपोर्टिंग करके इसे ग्रो बैग में ऐड कर दिया अच्छे से। तो यहाँ का नज़ारा देखिए बहुत सुंदर लगेगा आपको, पूरे फूल ही फूल दिखते हैं। देखिए ऐसे मैं दूर से आपको दिखाती हूँ अपने टेरेस, छोटे से टेरेस गार्डन। और यहाँ देखिए पूरे इस तरह तरीके से प्ला, पूरे ब्लूम पर रहते हैं। और इधर का नज़ारा देखिए, ये रात की रानी प्लांट है। और कितने ब्लूम, कितने देखिए नए नए प्लांट निकले हैं, कितने अच्छे से। उधर इधर भी गेंदा का प्लांट है और बहुत सुंदर से खिल रहे हैं। ये देखिए ये है और ये है देखिए ललटाना का प्लांट, जो कि बहुत ही अच्छे से देखिए नए नए कितनी नई नई पत्तियाँ निकली है और फ्लावर भी भर भर के देंगे। तो बहुत ही अच्छे से इसकी ग्रोथ चल रही है। और यहाँ देखिए ये है गेंदा का प्लांट, बहुत सुंदर सा। तो चलिए मैं दिखा अरेलिया इसकी अभी है ना गुड़ाई वगैरह करें और गुड़ाई करके मैं आपको दिखाई थी, गुड़ाई उड़ाई करके मैंने खाद वगैरह डाला था इसमें। और सारे प्लांट इधर देखिए ये मेरा कितने सुंदर सुंदर फ्लावर हैं, आपको सारे दिख रहे होंगे। और सब में अभी नए नए फुटाव हो रही है। और इधर देखिए डेंथस का प्लांट, और ये देखिए ये मुंसिटिया फ्लावर, बहुत सुंदर सा फ्लावर खिल रहा है। और सब नए नए देखिए जितने भी कटाई छटाई करी थी सब में नए नए पत्ते आ रहे हैं अच्छे से। और फ्लावर की बहार है पूरे गार्डन में। तो देखिए आपको मैं दिखा दे रही हूँ ऐसे दूर से। देखिए फ्रेंड मेरे सिनेरेरिया की भी ब्लूमिंग स्टार्ट हो गई है और कितना सुंदर सा फ्लावर खिला हुआ है, बहुत ही प्यारा लग रहा है। देखिए कितना प्यारा प्यारा सा कलर है और सब में देखिए कलियां बन गई है, आपको दिख रहा होगा। देखिए सारे प्लांट में ये भी एक, दोनों एक दो प्लांट मेरा एक ही कलर का आ गया है। और देखिए यहाँ कलियां बनी हुई है, बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है हिबिस्कस के प्लांट में। तो फ्रेंड कैसा लगा मेरा संडे अपडेट? और अभी बहुत सारे प्लांट की आप रिपोर्टिंग कर सकते हैं, थोड़े थोड़े से हिबिस्कस के प्लांट जितने भी हैं ऊपर ऊपर के टिप थोड़ा कट कर दीजिए और गुड़ाई वगैरह करके थोड़ा सा खाद वगैरह वर्मी कंपोस्ट और नीम की खल्ली वगैरह ऐड करके आप अभी थोड़ा थोड़ा डाल देंगे ना तो प्लांट थोड़ा सा अच्छा मतलब ग्रोथ पे आ जाएगा। फिर आप उसे फर्टिलाइज़र वगैरह दे सकते हैं। तो बहुत ही मतलब इतना थोड़ा सा भी वर्क प्लांट जो जी जो जो भी है आपके गार्डन में कर लेना चाहिए। और इधर मेरे सारे प्लांट देखिए सब मैंने अच्छे से सेटअप करके रखा है और सब जो भी मेरे प्रूनिंग वगैरह थे वो सारे मैंने कर लिए हैं, अच्छे से चल रहे हैं सारे प्लांट। तो फ्रेंड कैसा लगा मेरा संडे अपडेट? अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल पे न्यू है सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन प्रेस ज़रूर करिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और मैं ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियो लेके आती रहूँगी फ्रेंड।